प्यारे बच्चों रमाश्कार आज हम बिटा हिंदी की क्लास में हमने जैसा कि आप चाहिए ओ मातर की दोराई शुरू की हुए उसकी आज हम उसी को आगे कॉंटिडियू करेंगे तो आज हम करेंगे आपका आपका पार्ट नमबर 11 है उसमें से आपके जो कुछ नए शबत नहीं प्रेक्टिस करेंगे और इसी साथ प्रेटा इसकी पीछ आपको लास्क कुछ नए शबत दिएंगे हैं उनकी भी हम दिक्टेशन में प्रेक्टिस करेंगे तो देखिए सबसे पहले शबद देखें बिटा हो ली कैसे लिखेंगे हो ली देखो बोल तो देखो उसको हो ली तो साउंड काम पर आ रही है बिटा हो की हा के साथ देखो हो ली इसी तरह अगला शबद भोर बोल तो देखेंगे भोर मतलब की भ को ओ और साथ में र, देखें, भो, र, भो, इसी तरह और कुछ शबद आयते हैं, जैसे की घोडे, घोडे के देखेंगे, घोडे, घोडे, रोहन, ये किसी का ना है तक एक बच्चे का, देखो, रोहन, रोहन, आपने बेटा इस लेटन को एक बर अच्छे से रीट करना है, इसके पीछी आपको इसके लास्ट पर यहांपर कुछ नए शबद लिए गए हैं, इनको भी आप पहले एक बर रेड करेंगे, फिर आप अपने ममा से इन शबदों को बुलवाएंगे और आपने इनको कौपी के उपर लिखना है, अगला शबद लेटा, अगला शबद हैं, धो, धो, लग, धो, लग, तो पहले दो, उसके बार लग, देखिए, धो, लग, धो, लग, अगला शबद लेटाइस में, समोसा, कैसे लिखेंगे, समोसा, बोल-पोल कर लिखेंगे, जब तक आप बोल कर नहीं देखेंगे, आपको नहीं पता चलेगा कि किस मातरा की आवास आ अगला शबद मोरी, देखो, मोर नी, इस तरह से बटा आप शबद को ब्रेक कर लिए, अगर उसके अप्षिनों को तोड लिए, अगर उसके आपको पता चले कि किस अक्षर के साथ कौन सी मातरा की आवास आ रही है, तो देखिए, मोर नी कैसे लिखेंगे, मोर नी, न को ब उसके बाद कर, कर यह सो बड़ेगा, कर और कर, जो कर, अगर आच्छा बाद टो-पी, देखिए फेले टो, sound कहां बराई, ट के साथ, ओकी sound और प के साथ, ए की मातरा, तो देखिए, टो-पी, टो-पी, इसी तरह, रो-टी, रो-टी, र को sound, ओकी, और ट को sound, ए, रो-टी, इस तरह से पिटा इसमें आपको अगर कुछ और नहीं शबद लिखें तो उनको भी आपको पीछे आपको पीछे आपको यह पेस नमबर 20 एक पर कुछ शबद दिये गें उसमें से भी हम शुतले की प्रैक्टिस करेंगे शबद दिखें अख रोट पहले दिखो अख रोट अख इसमें कोई मत्रा नहीं तो अख उसके बाद रोट र को कांसी साउंड आई ओ मत्रा दी तो र को आप लगाएंगे ओ और साथ में डार देंगे ट यह क्या बन गया अख रोट अगले शबद दिखें दान मोट इस दाल इसके बाद मोट म को कौन से साउंड आ रहे है ओ मत्रा तो म कुम लगाएंगे ओ और साथ में क्या जाएगा आपका ठ दाल मोट अगला शबद दे बचा है आपका दो पहर अब देखें दो पहर क्या है दो दो को ओ पहर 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 नेक्स शबद आ है सोंबार इसको भी शूंर से पहले ब्रेख करो स् करें हो तो पहले शोमय इसके साथ वार तो पहले सों मतलब की सो म म सख良 धो को अब प्रिमने हिन्ता वार तो व को आ और साथ में र शोम म वार नैक्स शबद है रसोईगर इसको पहले बेए रसोई फिर घर अब रसोई बच्शोई को फिस से र, सो, ई, एवन गेर सो ई, अब उसके साथ घर, घर क्या से लिएगे, घर, घर, अगला श्रावजा है बटाए आपका रेडियो, देखे रेडियो, रेडियो, अब रे में देखो, रे में कौन सी साउंड आजे, ए मतरा की, जब तक आप नहीं बोल कर देखो, कि आपको नहीं पता चलिएगा कि कौन सी मतरा, तो रे, साउंड एक, तो रव के उपर हम क्या अलगाएंगे बटा, एक, देखे रे, उसके बाद री, रव को क्या अलग जाएगा बटा, शोगी दी, री, उसके बाद ओ, रव को आईगी आपकी, ओ मतरा, रेडियो, इस तरह से बटा, आज आपने ओ मतरा की शुक्लेटी ही आपने अच्छे से अभ्यास करना है, अगर आपको कहीं से ओ मतरा की कोई और नए शब्द मिले, तो आपको उनको भी लिखकर देख सकते हैं, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद,